हेलो फ्रेंड्स, अब हम क्वेश्चन करेंगे राजू पब्लिकेशन बुक की। पहला हमारा क्वेश्चन कह रहा है, एक आकृति के बराबर दूसरी आकृति बनाने का अर्थ है दूसरी आकृति के क्षेत्रफल में ऑप्शन ए समान बनाए, ऑप्शन बी असमान बनाए, ऑप्शन सी आदि बनाए, ऑप्शन डी दोगुने बनाए। तो जब हम एक आकृति के बराबर दूसरी आकृति बनाएंगे तो दूसरी आकृति के क्षेत्रफल में हमें समान रखना होगा। जैसे ये एक आकृति बनी हुई है, दूसरी ये आकृति बनी हुई है, यदि इसका क्षेत्रफल पाँच है तो इसका भी क्षेत्रफल पाँच ही होना चाहिए, तभी इन दोनों की जो आकृति है वो सेम बनेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दूसरा कह रहा है, एक आयत या वर्ग का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए गुणा करते हैं भुजा को विकर्ण से, भुजा को भुजा से, एक बटा दो भुजा को विकर्ण से, भुजा को दूसरी एक बटा दो भुजा से। तो आयत या वर्ग का जो क्षेत्रफल होता है, ये हमारा आयत हो गया, इसका जो क्षेत्रफल निकलता है वो इधर लंबाई और इधर चौड़ाई होता है। तो लंबाई और चौड़ाई यानी एल इंटू बी, ये हमारा क्षेत्रफल होता है। तो इसकी एक भुजा को दूसरी भुजा से हम क्या करते हैं, गुणा करते हैं। ये आयत में हो या वर्ग में, भुजा और भुजा को आपस में गुणा कराया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, भुजा को भुजा से गुणा कराते हैं। नेक्स्ट है, एक ही आधार पर समान ऊंचाई वाले यदि दो त्रिभुज बने हों तो वो क्षेत्रफल में होते हैं। ऑप्शन ए असमान, ऑप्शन बी समान, ऑप्शन सी है एक त्रिभुज दूसरे का आधा, ऑप्शन डी एक त्रिभुज दूसरे को दुगना। तो जब एक ही आधार पे इस प्रकार से दो त्रिभुज बने हुए हों, इस प्रकार से दोबारा बनाते हैं, ये कोई हो गया एक त्रिभुज हमारा इस प्रकार से बना हुआ है एक ही आधार में, और ये त्रिभुज दूसरा हमारा एक ही आधार में बना हुआ है। तो जो इनके क्षेत्रफल दोनों त्रिभुज के होंगे वो आपस में कैसे होंगे, समान होंगे। जो क्षेत्रफल इस त्रिभुज का निकल के आएगा वही क्षेत्रफल हमारा इस त्रिभुज का निकल के आएगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी समान। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि एक आयत की लंबाई दो डेसीमीटर और चौड़ाई दो सेंटीमीटर हो तो उसका क्षेत्रफल होगा। तो आयत का जो क्षेत्रफल होता है वो होता है लंबाई इंटू चौड़ाई। तो हमारी लंबाई दिया है दो डेसीमीटर, तो डेसीमीटर को पहले सेंटीमीटर में चेंज करेंगे तो इसमें हम दस का गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा दो गुणे दस अर्थात बीस। तो इसका हो गया बीस इंटू चौड़ाई हमारी दे रखी है दो, तो ये क्षेत्रफल हमारा हो गया बीस इंटू टू अर्थात चालीस। तो क्षेत्रफल हमारा कितना निकल के आ गया, चालीस। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, एक त्रिभुज का आधार 6 सेंटीमीटर और ऊंचाई 2 सेंटीमीटर हो तो उसका क्षेत्रफल कितना वर्ग सेंटीमीटर होगा। जो त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है वो होता है एक बटा दो इंटू आधार इंटू ऊंचाई। तो ये हो जाएगा एक बटा दो, आधार दे रखा है हमारा छः और ऊंचाई दे रखा है दो, तो ये दो से दो कट जाएगा तो उत्तर कितना बचेगा छः। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी छः। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, एक समांतर चतुर्भुज और आयत का क्षेत्रफल उस दशा में समान होता है यदि बराबर हो। ऑप्शन का कह रहा है आधार और भुजा, ऑप्शन का भुजा और विकर्ण, ऑप्शन का आधार और ऊंचाई, ऑप्शन का आमने सामने के भुजा। तो जो हमारा समांतर चतुर्भुज इस प्रकार से बना होगा और जो आयत है वो भी इसी प्रकार से बनता है। तो कह रहा है कि आयत के क्षेत्रफल कब समान होगा, जब जब उसका आयत का जो आधार है वो भी इसी पे समांतर चतुर्भुज के आधार के बराबर हो और जो ऊंचाई है वो भी समान होना चाहिए। ये दोनों जब बराबर होंगे तो इस प्रकार से आयत बनेगा और ये इसका राइट आंसर हो जाएगा आधार और ऊंचाई। अर्थात जब आधार और ऊंचाई दोनों बराबर होंगे तभी हमारा समांतर चतुर्भुज और आयत के क्षेत्रफल आपस में समान होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, एक समकोण त्रिभुज के समकोण बनाने वाली भुजाओं पर बने वर्गों का योग क्षेत्रफल में विकर्ण पर बने वर्ग का कितना भाग होता है। ऑप्शन का समान, ऑप्शन का असमान, ऑप्शन का दुगना, ऑप्शन का आधा। तो जो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए समान। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नौ कह रहा है, किसी अर्धवृत्त के व्यास को आधार मानकर और उसकी परत पर कहीं भी एक बिंदु से आधार सिरों को मिलाने पर जो त्रिभुज बनेगा उसका शीर्ष कोण सदैव होता है। ऑप्शन ए तीस अंश, ऑप्शन बी साठ अंश, ऑप्शन सी नब्बे अंश या ऑप्शन डी एक सौ बीस अंश। जब हम इस प्रकार से कोई अर्धवृत्त ऐसे बनाते हैं और कह रहा है ये जो अर्धवृत्त का ये ये परिध बनी हुई है, ये परिध हो गई अर्धवृत्त की, इस पे कहीं पे एक बिंदु यहाँ पे मानकर इसके आधार को आधार पे इस प्रकार से मिला दें तो ये जो त्रिभुज बनेगा उस पे ये जो कोण होगा ये कितने अंश का होगा। तो जो हमारा अर्धवृत्त पे बना कोण इस प्रकार से अर्धवृत्त पे कहीं पे भी बना कोण होता है तो ये हमेशा नब्बे अंश होता है। ये हमारा इस प्रकार से त्रिभुज हमारा इस प्रकार से भी बन सकता है या ऐसे बन सकता है, किसी भी प्रकार से बनेगा। ये जो कोण होंगे ये हमेशा नब्बे अंश ही होंगे। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी नब्बे अंश। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है किसी वृत्त का क्षेत्रफल होता है। ऑप्शन का बाईस बटे सात इंटू त्रिज्या, ऑप्शन का टू इंटू त्रिज्या इंटू बाईस बटे सात, ऑप्शन का टू ब्रैकेट में त्रिज्या माइनस बाईस बटे सात, ऑप्शन का बाईस बटे सात इंटू त्रिज्या स्क्वायर। तो जो वृत्त का क्षेत्रफल होता है वो होता है पाई आर स्क्वायर, जहां आर हमारी त्रिज्या होती है और पाई का मान जो होता है वो होता है बाईस बटा सात। तो जो इस क्वेश्चन का राइट answer हो जाएगा वो हो जाएगा बाईस बटा सात इंटू आर स्क्वायर की जगह हो जाएगा त्रिज्या का स्क्वायर। तो राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर का बाईस बटे सात इंटू त्रिज्या का स्क्वायर। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये कह रहा है वृत्त के कोई भी दो व्यास अनुपात में एक दूसरे के कितने होते हैं? ऑप्शन का आधा, ऑप्शन का दो गुना, ऑप्शन का समान, ऑप्शन का तीन गुना। तो जो वृत्त के कोई भी दो व्यास अनुपात में एक दूसरे के कैसे होते हैं? समान होते हैं। तो ये हमारा कोई वृत्त बना हुआ है, वृत्त पे जो व्यास होता है वो इस प्रकार से एक पॉइंट से जाता है। ये हमारा हो गया पॉइंट। अब इस, इसमें जो व्यास है वो इधर से भी इस प्रकार से खींच सकते हैं, ऐसे भी खींच सकते हैं, इधर से कहीं से भी व्यास हम खींचेंगे वो जो व्यास का अनुपात होगा वो समान ही होगा। अर्थात जितना व्यास ये वृत्त है, वृत्त में जितना व्यास की लंबाई होगी, मान लीजिए इसकी लंबाई है पाँच सेंटीमीटर, तो दूसरा व्यास इस प्रकार से खींचेंगे तो उसका भी लंबाई हमारा पाँच ही सेंटीमीटर होगा। कितने भी यहाँ से व्यास खींचे उनकी लंबाई पाँच ही सेंटीमीटर होगी। तो इसका राइट answer हो जाएगा समान। वृत्त पे कोई भी दो व्यास हम खींचेंगे तो वो अनुपात में समान ही होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये कह रहा है छह समबाहु त्रिभुजों के द्वारा एक समखंडभुज के छह बराबर भाग करने पर प्रत्येक त्रिभुज का शीर्ष कोण होगा। ऑप्शन का तीस, ऑप्शन का साठ अंश, ऑप्शन का नब्बे, ऑप्शन का एक सौ बीस अंश। तो जो हम जब भी किसी त्रिभुज का कोण निकालने के लिए हम करते हैं तीन साठ बटा यन, और यन जो होता है वो त्रिभुजों की संख्या होती है। तो यहाँ पे छह समबाहु त्रिभुज कह रहा है तो ये हो जाएगा तीन साठ बटा छः, ये होगा तीन साठ बटा यन, यन की संख्या हो गई छः। ये होता है बाह्य कोण निकालने का सूत्र। तो ये हो जाएगा छह छत्तीस, अर्थात आ जाएगा साठ अंश। तो जो इस क्वेश्चन का राइट answer होगा वो होगा ऑप्शन नंबर खास साठ अंश। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है किसी आयत के बराबर एक वर्ग बनाने के लिए आयत की लंबी तथा छोटी भुजा का कौन सा अनुपात ज्ञात करते हैं? ऑप्शन का मध्य अनुपात, ऑप्शन का समान अनुपात, ऑप्शन का तृतीय अनुपात या ऑप्शन का चतुर्थ अनुपात। तो जब हम आयत के बराबर वर्ग बनाते हैं तो जो आयत की लंबी और छोटी भुजा का अनुपात मध्य अनुपात रखते हैं, अर्थात इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर का राइट answer. नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दो वृत्तों के क्षेत्रफल के अंतर के बराबर एक वृत्त बनाने के लिए कौन से त्रिभुज का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन का समबाहु त्रिभुज, ऑप्शन का विषमबाहु त्रिभुज, ऑप्शन का समद्विबाहु त्रिभुज या ऑप्शन का समकोण त्रिभुज। तो इसका क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी समकोण त्रिभुज। ये एक प्रकार एक प्रकार में है। इसमें आपको जब दो, जब आप दो वृत्तों के क्षेत्रफल के अंतर के बराबर एक वृत्त बनाएंगे तो वहां पे समकोण त्रिभुज का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है किसी दीर्घवृत्त के बराबर वृत्त बनाने के लिए दोनों आधे आधे अक्षों का कौन सा अनुपात ज्ञात करते हैं जो कि अभिष्ट वृत्त के त्रिज्या के समानुपात हो? ऑप्शन का वामानुपात, ऑप्शन का मध्य अनुपात, ऑप्शन का समानुपात या ऑप्शन का तृतीय अनुपात। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का मध्य अनुपात। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात सत्रह कह रहा है समान अर्धवृत्तों द्वारा वृत्त के छह समभाग करने के लिए उपयोग किया जाता है। ऑप्शन का वृत्त की त्रिज्या, ऑप्शन का वृत्त का व्यास, ऑप्शन का वृत्त की परिधि या ऑप्शन का वृत्त का केंद्र। तो जो समान अर्धवृत्तों द्वारा वृत्त के छह समभाग जब हम करेंगे तो वृत्त की त्रिज्या का उपयोग किया जाता है। इस प्रकार से ये हमारा हो गया अर्धवृत्त। अर्धवृत्त पे जब हम वृत्त के छह समभाग करेंगे तो ये हमारी हो गई इसकी, यहाँ से इतना भाग हो गया त्रिज्या, ये हो गई त्रिज्या। तो इसके छह समभाग करने के लिए हम इसी त्रिज्या के बराबर छह और इसके लाइन खींचेंगे। तो इसके जो प्रयोग किया जाता है वो वृत्त की त्रिज्या का उपयोग करके हम इसके भाग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है विकर्ण के समांतर रेखाएं खींचकर एक समांतर चतुर्भुज के यदि छह समभाग किए गए हों तो चार आकृतियां समलंब चतुर्भुज बनाती हैं, बताइए शेष दो आकृतियां क्या बनाएंगे? ऑप्शन का विषम चतुर्भुज, ऑप्शन का आयत, ऑप्शन का समलंब चतुर्भुज, ऑप्शन का त्रिभुज। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन का त्रिभुज। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी आयत के बराबर समचतुर्भुज बनाने पर यदि समचतुर्भुज का लंबा विकर्ण आयत के आधार का दुगुना है तो उसका छोटा विकर्ण आयत की ऊंचाई का कौन सा भाग होगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी समान। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी समबाहु त्रिभुज का बाह्य कोण होता है? ऑप्शन का तीस अंश, ऑप्शन का साठ अंश, ऑप्शन का नब्बे अंश, ऑप्शन का एक सौ बीस अंश। तो बाह्य कोण निकालने के लिए हमारे पास सूत्र होता है तीन साठ बटा एन, जहाँ पे एन होता है वो त्रिभुजों की संख्या होती है। तो समबाहु त्रिभुज में तीन भुजाएं होती हैं तो यहाँ पे एन की जगह हम रख देंगे तीन, तो ये हो जाएगा तीन साठ बटा तीन। तीन से इसको डिवाइड करेंगे तो तीन एक कम तीन, तीन दूना छः, एक सौ बीस। इसका आंसर निकल के आएगा एक सौ बीस अंश। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का एक सौ बीस अंश।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, दीर्घ अक्ष तथा लघु अक्ष एक दूसरे को जिस कोण पर काटते हैं वो है ऑप्शन का अस्सी अंश, ऑप्शन का पचहत्तर अंश, ऑप्शन का साठ अंश, ऑप्शन का नब्बे अंश। तो जो दीर्घ दीर्घ वृत्त होता है, इस प्रकार से ये दीर्घ वृत्त बनता है और दीर्घ वृत्त में ये हमारी दीर्घ अक्ष कहलाती है और दीर्घ अक्ष पे ये जो होती है ये लघु अक्ष कहलाती है। तो ये लघु अक्ष और दीर्घ अक्ष एक दूसरे को नब्बे अंश के कोण पे काटते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का नब्बे अंश। नेक्स्ट क्वेश्चन, दीर्घ वृत्त में कितनी नाभियां होती हैं? ऑप्शन का दो, ऑप्शन का एक, ऑप्शन का चार, ऑप्शन का तीन। तो जो ये दीर्घ वृत्त है, दीर्घ वृत्त पे यहाँ पे दो नाभियाँ होती हैं इस प्रकार से, जिसे एन वन व एन टू कहते हैं। और जो दीर्घ वृत्त में नाभियों से होकर गुजरने वाली रेखा होती है उसे हम दीर्घ अक्ष कहते हैं। ये जो दीर्घ अक्ष होती है ये लघु अक्ष को समअर्धक करती है अर्थात नब्बे अंश के कोण पे काटती है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कि दीर्घ वृत्त में केवल दो नाभियां होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दीर्घ वृत्त की नाभियों को सदा लिखते हैं। तो जो दीर्घ वृत्त की नाभियां होती हैं उसे हम सदा एन वन व एन टू से लिखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक दीर्घ वृत्त में काखा दीर्घ अक्ष है और गागा लघु अक्ष है। का खा को ज्यों ज्यों छोटा करते जाएंगे गागा उसी अनुपात में होता जाएगा। ऑप्शन का छोटा, ऑप्शन का बड़ा, ऑप्शन का टेढ़ा या ऑप्शन का असमान। तो ये देखिए हमारे पास एक दीर्घ वृत्त हो गया। दीर्घ वृत्त पे ये एक दीर्घ अक्ष खींच किया, इसे हम बोलेंगे का और इसे कहेंगे खा। और इसी के साथ ये हमारा लघु अक्ष हो गया जिसे बोलेंगे हम गा और ये हो गया गा। कह रहा है कि यदि हम ये जो का और खा है इसको हम छोटा करते जाएं तो इसकी लंबाई क्या होगी। तो यदि हम इसे हम छोटा करेंगे तो ये इसकी लंबाई हमारी क्या होती है, बड़ी होती चली जाएगी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर खा, बड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि दीर्घवृत्त की नाभियां एक दूसरे के निकट आते आते एक बिंदु पर आकर मिल जाएं तो उस दीर्घवृत्त के स्थान पर बन जाता है। ऑप्शन का बड़ा दीर्घवृत्त, ऑप्शन का छोटा दीर्घवृत्त, ऑप्शन का वृत्त, ऑप्शन का अर्धवृत्त। तो ये हमारा हो गया दीर्घवृत्त। दीर्घवृत्त पे ये जो हमारी नाभियां हैं, कह रहा है कि ये नाभियां आते आते मान लीजिए इस स्थान पे मिल जाएं, तो जब ये इस प्रकार मिल जाएंगे तो यहाँ पे एक वृत्त का निर्माण हो जाएगा। तो ये जो आकार ये वक्र का बना हुआ है, ये वक्र का न रहकर ये दोनों सिरे वक्र का न रहकर इस प्रकार से एक वृत्त का आकार बना लेंगे। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का वृत्त। नेक्स्ट क्वेश्चन, अवलंब वह रेखा है जो दीर्घवृत्त के किसी स्पर्श बिंदु पर बनी हुई स्पर्श रेखा के साथ बनाती है। ऑप्शन का अधिक कोण, ऑप्शन का सरल कोण, ऑप्शन का समकोण, ऑप्शन का न्यून कोण। तो जो हम इस प्रकार से ये दीर्घ वृत्त बना लिया। दीर्घ वृत्त पे जो कह रहा है जो स्पर्श रेखा खींची जाती है वो इसके यहाँ पे वक्र पे खींची जाएगी। ये हमारी कोई स्पर्श रेखा हो गई, ये स्पर्श रेखा हो गई। कह रहा है स्पर्श रेखा पर एक जो हम लंब डालेंगे, ये हो गया हमारा लंब। ये लंब को अब लंब कहते हैं। तो कह रहा है कि ये आपस में कितने अंश का कोण बनाएंगे, तो ये जो कोण बनाते हैं ये बनाते हैं नब्बे अंश का। नब्बे अंश को ही हम समकोण कहते हैं। तो इसका जो राइट answer हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर का समकोण। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है स्पर्श रेखा दीर्घवृत्त में किसे स्पर्श करती हैं? ऑप्शन का लघु अक्ष, ऑप्शन का दीर्घ अक्ष, ऑप्शन का वक्र, ऑप्शन का नाभि। तो ये हमारा हो गया दीर्घवृत्त। दीर्घवृत्त पे ये वक्र है, ये हमारा हो गया वक्र। वक्र पे हम क्या खींचते हैं, ये एक स्पर्श रेखा खींचते हैं। तो जो स्पर्श रेखा दीर्घवृत्त में स्पर्श करती है वो इसके वक्र पर करती है। ये स्पर्श रेखा इस तरह भी वक्र में हो सकती है, दोनों तरफ हो सकती हैं। तो जो दीर्घवृत्त में स्पर्श रेखा स्पर्श करेगी वो इसके किसके वक्र को स्पर्श करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है प्रच्छेदी रेखाओं द्वारा दीर्घवृत्त बनाने के लिए क्या काटते हुए खींचते हैं? ऑप्शन का वृत्त, ऑप्शन का रेखाएं, ऑप्शन का चाप या ऑप्शन का वक्र। तो जो दीर्घवृत्त होता है ये दीर्घवृत्त पे प्रच्छेदी रेखाओं खींचने के लिए उस पे बहुत सारी इस प्रकार से हम क्या रेखाओं का प्रयोग करते हैं। तो राइट answer हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर का रेखाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है स्पर्श रेखा और अवलंब एक दूसरे को किस स्थिति में होते हैं? ऑप्शन का समान दूरी पे, ऑप्शन का समकोण पर, ऑप्शन का समांतर पर, ऑप्शन का अलग अलग। तो ये हमारा हो गया दीर्घवृत्त। दीर्घवृत्त पे जो हम इसमें ये स्पर्श रेखा खींचेंगे, स्पर्श रेखा पर ये एक अवलंब खींचेंगे। तो जो स्पर्श रेखा और अवलंब के जो होते हैं ये एक दूसरे पर नब्बे अंश अर्थात समकोण पे होते हैं। तो राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर का समकोण। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दीर्घवृत्त वक्र रेखा है। दीर्घवृत्त वह वक्र रेखा है जिस पर यदि कोई बिंदु लिया जाए और उसे इसकी दोनों नाभियों से जोड़ा जाए तो दीर्घ अक्ष के अनुपात में इन दोनों रेखाओं का योग कितना होगा? ऑप्शन का समान, ऑप्शन का असमान, ऑप्शन का आधा, ऑप्शन का दुगना।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर का समान। नेक्स्ट क्वेश्चन, ठोसों में कितने आयाम होते हैं? ऑप्शन का एक, ऑप्शन का दो, ऑप्शन का तीन, ऑप्शन का चार। तो जो ठोसों में आयामों की संख्या होती है वो होती है तीन। सममित चित्र जब आप बनाते हैं तो वो थ्री डी फॉर्म में बनता है और जो ठोस में आयाम होते हैं वो तीन होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है किसी संपार्श्व के सिरे यदि वर्ग हैं तो वह होता है आयताकार संपार्श्व, वर्गाकार संपार्श्व, पंचभुजाकार संपार्श्व, त्रिभुजाकार संपार्श्व। तो जो संपार्श्व होता है उसका एक सिरा यदि वर्ग है तो दूसरा सिरा भी वर्ग होगा, अर्थात उसका जो चित्र बनेगा उसे हम वर्गाकार संपार्श्व कहेंगे। ये इस प्रकार से कुछ बन के आएगा। ये हमारा चित्र हो गया वर्ग का। यदि इसका एक सिरा वर्गाकार है तो दूसरा सिरा भी क्या होगा, वर्गाकार होगा, और इसे हम वर्गाकार संपार्श्व कहेंगे। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का वर्गाकार संपार्श्व। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है उस ठोस को क्या कहते हैं जिसमें दो सिरे होते हैं? ऑप्शन का संपार्श्व, ऑप्शन का सूची स्तंभ, ऑप्शन का शंकु, ऑप्शन का गोला। तो जो ठोस को जिसमें दो सिरे होते हैं उसे हम संपार्श्व कहते हैं, क्योंकि जैसे ये हमारा त्रिभुजाकार संपार्श्व हम देख सकते हैं बन गया, तो इसके दो सिरे होते हैं, एक ऊपरी सिरा और दूसरी दूसरा निचली। जो ठोस होता है जिसके दो सिरे होते हैं वो होता है संपार्श्व। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौंतीस कह रहा है किसी संपार्श्व के दोनों सिरों के केंद्रों को मिलाने वाली रेखा को क्या कहते हैं? ऑप्शन का लंब भुजा, ऑप्शन का अक्ष, ऑप्शन का लंबी रेखा, ऑप्शन का सिरे की भुजा। तो जो संपार्श्व के दोनों सिरों के केंद्रों को मिलाने वाली रेखा होती है उसे हम अक्ष कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है किसी सूची स्तंभ के आधार के केंद्र को शीर्ष बिंदु से मिलाने वाली रेखा को क्या कहते हैं? ऑप्शन का वक्र रेखा, ऑप्शन का लंबी रेखा, ऑप्शन का आधार रेखा, ऑप्शन का अक्ष रेखा। तो जो इस क्वेश्चन का राइट होगा, राइट आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर का अक्ष रेखा। ये सूची स्तंभ के आधार को केंद्र को शीर्ष बिंदु से मिलाने वाली रेखा जो होती है वो उसकी अक्ष रेखा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिस रेखा पर दोनों समतल एक दूसरे को काटते हैं वो है सीमा रेखा, ऑप्शन का आधार रेखा, ऑप्शन का प्रच्छेदक रेखा, ऑप्शन का काल्पनिक रेखा। तो जब दो समतल पर जब रेखाएँ इस प्रकार से काटती हैं तो उसे हम प्रच्छेदक रेखा कहते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का प्रच्छेदक रेखा। नेक्स्ट कह रहा है त्रिभुजाकार संपार्श्व के दोनों सिरों क्या होते हैं? ऑप्शन का पंचभुज, ऑप्शन का वक्र, ऑप्शन का त्रिभुज, ऑप्शन का वृत्त। तो आपने संपार्श्व के बारे में नोट्स में यदि पढ़ा होगा पहले शुरुआत में भी वीडियो के, तो आपने देखा होगा यदि त्रिभुजाकार संपार्श्व है तो जो उसके दोनों सिरे होंगे वो भी त्रिभुजाकार ही होंगे, तभी उसको त्रिभुजाकार संपार्श्व बोला जाता है।
नेक्स्ट कह रहा है, सूची स्तंभ के सभी फलकों के शीर्ष कौन से बिंदु पर मिलते हैं? ऑप्शन का शिरोबिंदु, ऑप्शन का केंद्र बिंदु, ऑप्शन का आधार केंद्र या ऑप्शन का फलक का किनारा। तो जो हम सूची स्तंभ इस प्रकार से बनाते हैं, ये मान लीजिए कोई सूची स्तंभ का चित्र हो गया इस प्रकार से, तो ये ये इसका नोक होता है, इस नोक को हम शिरोबिंदु कहते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का शिरोबिंदु। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है किसी आयत की एक भुजा को अक्ष बनाकर घूर्णन करने पर क्या बनता है? ऑप्शन का आयताकार संपार्श्व, ऑप्शन का आयताकार सूची स्तंभ, ऑप्शन का बेलन, ऑप्शन का शंकु। ये कह रहा है कि कोई ये आयत है, ये आयत बना हुआ है, यदि आयत की हम एक भुजा को अक्ष बनाकर घूर्णन कराएं तो क्या बनेगा? जब हम आयत की एक भुजा को घूर्णन कराते हैं तो हमें इस प्रकार से बेलन प्राप्त हो जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का बेलन। नेक्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है एक समकोण त्रिभुज की लंब भुजा को अक्ष बनाकर घूर्णन करने पर क्या बनता है? कह रहा है समकोण त्रिभुज की की लंब भुजा को अक्ष बनाकर घूर्णन करें तो क्या बनेगा? ऑप्शन का कह रहा है त्रिभुजा का सूची स्तंभ, ऑप्शन का गोला, ऑप्शन का बेलन या ऑप्शन का शंकु। जब हम समकोण त्रिभुज की एक भुजा को लंब अक्ष बनाएंगे, घुमाएंगे तो उसे हमें शंकु की प्राप्ति होगी, जो कि इस प्रकार से कुछ बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सूची स्तंभ के पार्श्वों का आकार क्या होता है? ऑप्शन का चतुर्भुज, ऑप्शन का बहुभुज, ऑप्शन का आयत, ऑप्शन का त्रिभुज। जो सूची स्तंभ के पार्श्व का आकार होता है वो बनता है त्रिभुजाकार। सूची स्तंभ के पार्श्वों का आकार बनेगा त्रिभुजाकार और जो समपार्श्व होते हैं उसका आकार बनता है आयताकार। नेक्स्ट क्वेश्चन, समपार्श्व के पार्श्वों का आकार होता है ऑप्शन का आयतकार, ऑप्शन का त्रिभुज, ऑप्शन का पंचभुज, ऑप्शन का षट्भुज। जो समपार्श्व के पार्श्वों का आकार होता है वो होता है आयताकार। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है यदि वर्गाकार समपार्श्व में चार पार्श्व हैं तो घन में कितने पार्श्व होते हैं? ऑप्शन का दो, ऑप्शन का चार, ऑप्शन का छः, ऑप्शन का आठ। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर छः। यदि वर्गाकार समपार्श्व में चार पार्श्व हैं तो घन में छह पार्श्व होंगे। पार्श्व मतलब हो गए फेस। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि ईंट का ईंट एक ठोस है तो फुटबॉल कौन सी आकृति है? ऑप्शन का खोखली, ऑप्शन का ठोस, ऑप्शन का गोलाकृति, ऑप्शन का घनाकृति। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का ठोस। ईंट एक ठोस है तो फुटबॉल भी की आकृति एक ठोस होगी, क्योंकि ईंट को यहाँ पे ठोस बोला गया है। ईंट की आकृति उसने आयताकार नहीं बताई है।
यदि ईंट का आकार उसने आयताकार बताया होता तो फुटबॉल की आकृति यहाँ पे गोलाकृति हो जाती, किंतु ईंट को उसने ठोस कहा है, इसलिए फुटबॉल की भी आकृति क्या होगी, ठोस हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, गेंद में वक्र पृष्ठ है। ऑप्शन का एक, ऑप्शन का दो, ऑप्शन का तीन, ऑप्शन का चार। जो गेंद में वक्र पृष्ठ की संख्या होती है वो होती है एक। ये हमारी गेंद हो गई, गेंद में जो वक्र पृष्ठ होगा वो एक ही होगा, जो ये वाला भाग हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दीवार पृथ्वी पर लंब है तो पृथ्वी दीवार पर है। ऑप्शन का समतल, ऑप्शन का ऊर्ध्वाधर, ऑप्शन का क्षैतिज, ऑप्शन का लंब। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का क्षैतिज। यदि दीवार पृथ्वी पर लंब है तो पृथ्वी दीवार पर क्षैतिज हो जाएगी। ये अगर एक चीज हम ऐसे इस प्रकार से माने तो ये इस पे अगर लंब है तो इधर से जब मानेंगे तो ये हमारा क्षैतिज तल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, लांबिक प्रक्षेप के प्रथम कोण में अनुक्षेप कहाँ से दिखाई देते हैं? सामने से, ऊपर से, नीचे से, बराबर से। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऊपर से। अनुक्षेप जो दिखाई देते हैं वो ऊपर से दिखाई देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, लांबिक प्रक्षेप के प्रथम कोण में उत्क्षेप दिखाई देता है सामने से, ऊपर से, नीचे से, बराबर से। जो उत्क्षेप दिखाई देता है वो दिखाई देता है सामने से और अनुक्षेप दिखाई देगा ऊपर से। अनुक्षेप ऊपर से दिखाई देता है और उत्क्षेप सामने से दिखाई देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, लांबिक प्रक्षेप के प्रथम कोण में प्रक्षोभ दिखाई देता है सामने से, ऊपर से, नीचे से, बराबर से। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का बराबर से। जो प्रक्षोभ होता है वो बराबर से दिखाई देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्षैतिज समतल के ऊपर जो तल स्थित रहता है उसे क्या कहते हैं? धरातल, ऊर्ध्वाधर समतल, धरती तल, चित्रातल। जो क्षैतिज समतल के ऊपर जो तल स्थित होता है उसे हम ऊर्ध्वाधर समतल कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सममित चित्र में किसी ठोस के कितने आयाम दिखाई देते हैं? ऑप्शन का एक, ऑप्शन का दो, ऑप्शन का तीन, ऑप्शन का चार। जो सममित चित्र में ठोस में आयाम दिखाई देते हैं वो दिखाई देते हैं तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, सममित मापनी पर शुद्ध सेमी की रेखा आधार से कितने अंश के कोण पर झुकी होती है? ऑप्शन का तीस अंश, ऑप्शन का पैंतालीस अंश, ऑप्शन का साठ अंश, ऑप्शन का पचहत्तर अंश। तो जो सममित मापनी पर शुद्ध सेमी की रेखा होती है वो पैंतालीस अंश की होती है। ये हमारा जब सममित चित्र इस प्रकार से बनाते हैं तो एक इस प्रकार से तीस अंश का कोण बनाएंगे और दूसरी जो बनाते हैं वो यहाँ से इस प्रकार से पैंतालीस अंश का बनाएंगे, जिसे हम शुद्ध सेमी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सममित दूरियां प्राप्त करने के लिए कहाँ से कहाँ तक प्रक्षेप खींचे जाते हैं? सममित दूरियां प्राप्त करने के लिए कहाँ से कहाँ तक प्रक्षेप खींचे जाते हैं? ऑप्शन का पैंतालीस अंश की रेखा से आधार रेखा तक, ऑप्शन नंबर बी कह रहा है 45 की रेखा से 30 अंश की रेखा तक, ऑप्शन का 30 की रेखा से आधार रेखा तक, या इनमें से कोई नहीं। जो सममित रेखा की रेखा खींचते हैं वो 45 अंश की रेखा से 30 अंश की रेखा तक खींचते हैं। ये हमारा हो गया इस प्रकार से ये कोण होते हैं 30 डिग्री के, और एक और इस प्रकार से कोण बनाया जाता है जिसके जो होता है 45 डिग्री पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सममित चित्र में एक ठोस में कोण बनाने वाले तीनों किनारे क्षैतिज समतल पर कितने अंश पर झुके होते हैं? ऑप्शन का पंद्रह, ऑप्शन का तीस, ऑप्शन का पैंतालीस, ऑप्शन का साठ। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी तीस अंश पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये कह रहा है सममित चित्र में एक ठोस में कोण बनाने वाली तीनों किनारों को क्या कहते हैं? लंब किनारे, आधार किनारे, प्रक्षेप या सममित अक्ष। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सममित अक्ष। जो सममित चित्र में एक ठोस में कोण बनाने वाले तीनों किनारे होते हैं उसे हम सममित अक्ष कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सममित चित्र में ली गई दूरियाँ लंबाई में शुद्ध दूरी के अनुपात में कितनी होती हैं? ऑप्शन का छोटी, ऑप्शन का बड़ी, ऑप्शन का समान, ऑप्शन का ली गई माप के अनुसार। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का छोटी। जो सममित चित्र में ली गई दूरी की लंबाई होती है वो शुद्ध दूरी के अनुपात से छोटी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सममित चित्र में कौन सा पार्श्व दिखाई देते हैं? ऑप्शन का दायां बायां सामने का, ऑप्शन का दायां बायां नीचे का, ऑप्शन का दायां बायां तथा ऊपर का, तथा ऑप्शन का दायां ऊपर तथा सामने का। इसका राइट आंसर हो जाएगा जब सममित चित्र में पार्श्व दिखाई देते हैं वो दाएँ बाएँ और ऊपर के चित्र दिखाई देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक षट्भुजाकार संपार्श्व में कितने सिरे होते हैं? ऑप्शन का एक, ऑप्शन का दो, ऑप्शन का चार, ऑप्शन का छः। जो षट्भुजाकार संपार्श्व होता है उसमें सिरों की संख्या होती है दो। संपार्श्व में सिरों की संख्या हमेशा दो होती है, एक ऊपरी सिरा दूसरा निचली सिरा। जैसे त्रिभुजाकार ये संपार्श्व हो गया, इसमें भी सिरों की संख्या रहेगी दो, एक ये ऊपरी सिरा दूसरा निचली सिरा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक पंचभुजाकार सूची स्तंभ में कितने पार्श्व होते हैं? ऑप्शन का एक, ऑप्शन का दो, ऑप्शन का तीन, ऑप्शन का पाँच। जो पंचभुजाकार सूची स्तंभ में पार्श्वों की संख्या होगी पाँच। राइट आंसर है option number D. Next question, एक पंचभुजाकार संपार्श्व में कितने पार्श्व होते हैं? ऑप्शन का पाँच, ऑप्शन का तीन, ऑप्शन का दो, ऑप्शन का एक। तो पंचभुजाकार संपार्श्व में पार्श्वों की संख्या होती है पाँच। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है एक आयताकार संपार्श्व का कौन सी स्थिति में सममित चित्र बनाना संभव नहीं है? ऑप्शन का ऊर्ध्वाधर तल पे, ऑप्शन का क्षैतिज अंश पे, ऑप्शन का तली दिखाते हुए, ऑप्शन का पचास अंश पे झुके हुए। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का पचास अंश के झुके हुए पर। जो संपार्श्व में सममित चित्र बनाया जाता है वो ऊर्ध्वाधर तल पर बन जाएगा, क्षैतिज पे बन जाएगा, तली दिखाते हुए बन जाएगा, किंतु पचास अंश पे या कोई भी एंगल पे यदि बोले तो वो उसमें नहीं बन पाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, सममित चित्र में छिपे हुए पार्श्वों को कौन सी रेखा द्वारा दिखाना चाहिए? हल्की सपाट, हल्की बिंदुदार, गहरी बिंदुदार या मोटी? इसका राइट आंसर हो जाएगा गहरी बिंदुदार रेखाओं से। नेक्स्ट क्वेश्चन, त्रिभुजाकार संपार्श्व के क्षैतिज सममित चित्र में छिपे हुए पार्श्वों के लिए कुल कितनी बिंदुदार रेखाएं बनेंगी? ऑप्शन का दो, ऑप्शन का तीन, ऑप्शन का पाँच, ऑप्शन का छः। तो राइट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर का तीन। जो त्रिभुजाकार संपार्श्व में बिंदुदार रेखाएं बनेंगी वो बनेंगी तीन। नेक्स्ट, रोमन अक्षर में पी आर जे एस की मोटाई अन्य अक्षरों की तुलना में कितनी रहती है? ऑप्शन का समान, ऑप्शन का अधिक, ऑप्शन का गम कम, ऑप्शन का कह रहा है जितनी चाहे। तो जो रोमन अक्षर में पी आर जे एस की मोटाई होती है वो अन्य अक्षरों की तुलना में कम कम होती है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कम। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पैंसठ कह रहा है ब्लॉक प्रिंटिंग में आधुनिक शैली की देवनागरी लिपि को किस यंत्र से लिखते हैं? ऑप्शन का सरकंडे की कलम से, ऑप्शन का बारीक निब से, ऑप्शन का क्रोकिल निब से, ऑप्शन का पेंसिल से। तो क्वेश्चन नंबर पैंसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का सरकंडे की कलम से। नेक्स्ट क्वेश्चन, तिरछी अक्षरों की लेखन शैली को कहते हैं? ऑप्शन का रोमन, ऑप्शन का गाथिक, ऑप्शन का इटैलिक, ऑप्शन का आधुनिक। तो तिरछे अक्षर की जो लेखन शैली होती है उसे हम कहते हैं italic. Next question, block printing में गाथिक शैली में एल के बाद डब्ल्यू लिखना हो तो एल के बाद कितने वर्ग छोड़ने चाहिए? ऑप्शन का आधे, ऑप्शन का एक, ऑप्शन का डेढ़ या ऑप्शन का कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कोई नहीं। एल के बाद डब्ल्यू लिखना हो तो एल के बाद वर्ग एक भी नहीं छोड़ेंगे। Next question, A B A और ए वाई ए के बीच कितने वर्ग छोड़ना उपयुक्त रहेगा? ऑप्शन का कोई नहीं, ऑप्शन का एक एक, ऑप्शन का दो दो, ऑप्शन का डेढ़ डेढ़। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कोई नहीं। ए बी ए और ए वाई ए के बीच हम एक भी वर्ग नहीं छोड़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है यदि अक्षरों की ऊंचाई 30 मिलीमीटर ली गई है तो पंक्तियों के बीच कम से कम कितनी दूरी रखना उपयुक्त है? ऑप्शन का पाँच मिलीमीटर, ऑप्शन का दस मिलीमीटर, ऑप्शन का पंद्रह मिलीमीटर या ऑप्शन का बीस मिलीमीटर। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का दस मिलीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, तिरछे अक्षरों की चारों रेखाओं के बीच कितना अनुपात रखना उपयुक्त है? ऑप्शन का one ratio one ratio one, option का two ratio three ratio two, option का two ratio four ratio two या ऑप्शन का one ratio three ratio one. तो जो तिरछे अक्षर की चारों रेखाओं के बीच जो अनुपात रखा जाता है वो रखा जाता है two ratio three ratio two का। जब इस प्रकार से हम चित्र तिरछे अक्षरों में लिखते हैं तो यहाँ से एक इस प्रकार से लाइन खींचते हैं और यहाँ पे वन टू, फिर उसके बाद वन टू थ्री, फिर वन टू इस प्रकार से रखते हैं। और यहाँ पे जो ये टू का रेशियो होता है उसको इस प्रकार से मिलाते हैं, फिर थ्री वाली लाइन को ऐसे और टू वाली लाइन को फिर ऐसे मिलाते हैं और इस प्रकार से हम इसमें ये रेखाएँ बराबर two ratio two ratio three ratio two का बनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, तिरछी अक्षरों को कितने अंश पर झुकाकर लिखना उपयुक्त है? ऑप्शन का साठ अंश, ऑप्शन का सत्तर, ऑप्शन का पचहत्तर, ऑप्शन का पचासी। जो तिरछे अक्षरों का झुकाव अंश होता है वो होता है पचहत्तर अंश। नेक्स्ट क्वेश्चन, तिरछे अक्षर लिखते समय अक्षरों से अक्षरों तथा शब्दों के बीच की दूरी कितने रखते हैं? ऑप्शन का समान, ऑप्शन का असमान, ऑप्शन का कम अधिक, ऑप्शन का जितना चाहे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा समान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लॉक प्रिंटिंग में गाथिक शैली में यूनिटी शब्द लिखने के लिए कितने ब्लॉक बनाना उपयुक्त होगा? ऑप्शन का इक्कीस, ऑप्शन का तेईस, ऑप्शन का चौबीस, ऑप्शन का पच्चीस। जो ब्लॉक प्रिंटिंग में गाथिक शैली में यूनिटी शब्द लिखते हैं उसमें ब्लॉक बनाने के लिए उपयुक्त होंगे तेईस। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक मीटर का एक हजारवां भाग है सेंटीमीटर, हेक्टोमीटर, मिलीमीटर, डेकामीटर। जो एक मीटर का एक हजारवां भाग होता है वो होता है मिलीमीटर। आप इसमें देख सकते हैं ये मध्य में रहता है मीटर या ग्राम, यहाँ पे फिर ऊपर चलता है, यहाँ पे चलेगा डेका, डेका फिर हेक्टो फिर किलो, और नीचे रहता है डेसी, सेंटी और मिली। तो कह रहा है कि एक मीटर का हजारवां भाग क्या होगा, तो इधर जाएंगे तो दस हो जाएगा, ये सौ, और ये मिली तक जाने पे एक हज़ार, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मिलीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये रहा कह रहा है एक किलोमीटर का सवा भाग है मीटर, डेकामीटर, हेक्टोमीटर या डेसीमीटर। तो एक किलोमीटर का सवा भाग हो जाएगा ऑप्शन नंबर खा डेकामीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निरूपक भिन्न के द्वारा वास्तविक दूरी, दूरी का अनुपात जिस दूरी से प्रकट होता है वो है ऑप्शन का समस्त दूरी, ऑप्शन का मानचित्र की दूरी, ऑप्शन का निकटतम दूरी या दस के गुणज की दूरी। तो निरूपक भिन्न के द्वारा वास्तविक दूरी का जो अनुपात होता है वो होता है मानचित्र की दूरी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदर्श मापनी की लंबाई लगभग अथवा निकटतम कितने सेंटीमीटर की रहनी चाहिए? तो जो आदर्श मीटर की जो दूरी होती है वो हमें पंद्रह सेंटीमीटर या छः इंच के निकटतम रखनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तिरछे अक्षरों में वाक्य लिखते समय अक्षरों का झुकाव कितना अंश का होता है? ऑप्शन का साठ अंश, ऑप्शन का सत्तर अंश, ऑप्शन का पैंसठ अंश या ऑप्शन का अस्सी अंश। जो तिरछे अक्षर में वाक्य लिखते समय अक्षर का झुकाव होता है वो होता है सत्तर अंश का।
इसमें पचहत्तर डिग्री का नहीं दिए है, अन्यथा पचहत्तर वाला करेक्ट होता है। इसमें सत्तर निकटतम है तो सत्तर इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये कह रहा है साधारण मापनी पर कितने प्रकार के माप दिखाए जा सकते हैं? ऑप्शन का एक, ऑप्शन का तीन, ऑप्शन का दो, ऑप्शन का चार। जो साधारण मापनी पर मापें दिखाई जा सकती हैं वो दिखाते हैं दो। ये सभी टू डी जो फिगर होते हैं आयत वर्ग, ये सभी दो ही प्रकार के मापें इसमें दिखाई जा सकती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है विकर्ण मापनी द्वारा निम्नलिखित में से कितने नापें अंकित कर सकते हैं? Kilometre, hectometre, decametre, kilometre, metre, kilometre बटे मीटर या केवल केवल मीटर। तो जो हम विकर्ण मापनी इस प्रकार से बनाएंगे, इसमें क्वेश्चन के अनुसार बॉक्स रखते हैं। यहाँ से जीरो वन टू थ्री इस प्रकार से स्टार्ट होता है और ये जो जीरो के लेफ्ट साइड में जो बॉक्स बनता है उसका जो ये नीचे का भाग होता है ये ये हमारा डेकामीटर डेकामीटर दर्शाता है और ये वाला जो भाग होता है ये सेंटीमीटर दर्शाता है और ऊपर का ये जो भाग होता है ये हमारा क्वेश्चन के अनुसार किलोमीटर या मीटर दर्शाएगा। तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा किलोमीटर, हेक्टोमीटर और डेकामीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है चार वर्ग सेंटीमीटर चौंसठ वर्ग मीटर को प्रदर्शित करता है, इसकी निरूपक भिन्न क्या है? जो निरूपक भिन्न ज्ञात करने से पहले सबसे पहले इसकी यूनिट देखेंगे। ये वर्ग सेंटीमीटर में दिया है और ये वर्ग मीटर में दिया है। तो वर्ग को पहले हम केवल सेंटीमीटर में बनाएंगे। तो चार का जब स्क्वायर रूट करेंगे तो ये आ जाएगा दो वर्ग दो सेंटीमीटर बराबर चौंसठ का करेंगे तो आ जाएगा आठ, अठियट चौंसठ होता है। और ये जो इधर मीटर में दिया था तो मीटर को सेंटीमीटर बनाने के लिए हम इधर सौ का गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा दो बराबर आठ सौ के। अब दो से आठ को भाग करेंगे तो ये चार बार जाएगा तो ये हो जाएगा एक बराबर चार सौ के। और जो निरूपक भिन्न निकल के आएगा वो निकल के आएगा एक हमेशा अंश में रखा जाता है और जो इधर मान आता है वो उसको हर में रखा जाता है, तो ये आ जाएगा एक बटा चार सौ के। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का एक बटा चार सौ। नेक्स्ट क्वेश्चन निरूपक भिन्न से संबंधित है कि नौ वर्ग सेंटीमीटर एक चौवालीस वर्ग मीटर को प्रदर्शित करता है तो निरूपक भिन्न क्या होगी? तो इधर भी देखिए यूनिट जो है वर्ग सेंटीमीटर में दिया है, इधर वर्ग मीटर में दिया है। तो नौ का पहला स्क्वायर रूट निकालेंगे तो हो जाएगा तीन बराबर एक चौवालीस करेंगे तो आएगा बारह, क्योंकि बारह इंटू बारह करने पर एक चौवालीस आता है। और इधर दिया है ये मीटर में, तो मीटर को सेंटीमीटर में बदलने के लिए हम सौ का इधर गुणा करेंगे। अब तीन से इसमें भाग करेंगे बारह में तो चार बार जाएगा, तीन चौको बारह, तो इधर एक बराबर ये आ जाएगा चार इंटू सौ अर्थात चार सौ के। जो निरूपक भिन्न निकल के आएगी वो एक जो है अंश में रखा जाएगा और हर में रखा जाएगा चार सौ। ये हमारी हो गई निरूपक भिन्न। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का एक बटा चार सौ।
नेक्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है, पाँच मीटर को दो सेंटीमीटर प्रदर्शित करने वाली मापनी की निरूपक भिन्न क्या होगी? निरूपक भिन्न को हम आर एफ से भी प्रदर्शित करते हैं। इधर देखिए यूनिट दी है मीटर में और इधर सेंटीमीटर में। अब इसमें वर्ग मीटर या वर्ग सेंटीमीटर नहीं दिया तो इसमें जैसा मान दिया है सीधे रखेंगे, बराबर इधर पाँच है तो ये हो गया पाँच, किंतु पाँच मीटर दिया है तो मीटर को सेंटीमीटर में चेंज करने के लिए हम इसमें सौ का गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा दो बराबर पाँच सौ के, दो बराबर पाँच सौ। अब इसमें दो का भाग पाँच सौ में करेंगे तो ये जाएगा ढाई सौ बार में कट जाएगा, तो ये हो जाएगा एक बराबर ढाई सौ के। तो जो निरूपक भिन्न निकल के आएगी वो निकल के आएगी एक बटा ढाई सौ। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा एक बटा ढाई सौ। नेक्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है समपरिमाण मापनी बनाने में प्रयुक्त तीनों रेखाओं का कोण होता है जीरो तीस पैंतालीस अंश, जीरो साठ नब्बे अंश, तीस पैंतालीस साठ अंश या तीस साठ नब्बे अंश। जो समपरिमाण मापनी बनाने में तीनों रेखाओं का कोण होगा वो तीस साठ और नब्बे अंश होगा, क्योंकि त्रिभुज जब बनाते हैं तो इसके तीनों रेखाओं का योग होता है एक सौ अस्सी अंश और तीस साठ नब्बे को जोड़ेंगे तो ये एक सौ अस्सी अंश केवल पहुंच रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है पाँच सेंटीमीटर बराबर तीन मीटर प्रदर्शित करने वाली विकर्ण मापनी की निरूपक भिन्न क्या होगी? क्वेश्चन नंबर पचासी का जो निरूपक भिन्न है वो आप निकालकर कमेंट में जर, कमेंट जरूर करें। ये इसके ऑप्शन दिए हुए हैं तीन बटे पाँच हज़ार, एक बटा पचास, एक बटा साठ या तीन बटे पचास। इस क्वेश्चन नंबर पचासी का राइट आंसर क्या होगा आप कमेंट करके बताएं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस ठोस में आयताकार फलक होते हैं? घन में, शंकु में, समपार्श्व में, सूची स्तंभ में। जो ठोस में आयताकार फलक होते हैं वो होते हैं समपार्श्व में। समपार्श्व में आयताकार फलक होंगे, सूची स्तंभ में त्रिभुजाकार फलक मिलेंगे, घन में आपको वर्गाकार फलक देखने को मिलेंगे और जो घनाभ होगा घनाभ में आयताकार फलक मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस ठोस में त्रिभुजाकार फलक होते हैं? जो त्रिभुजाकार फलक होते हैं वो होते हैं सूची स्तंभ में। सूची स्तंभ में त्रिभुजाकार और घन में वर्गाकार फलक। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी गोले का उत्क्षेप व अनुक्षेप क्या होगा? आयत बटे वर्ग, वृत्त बटे वृत्त, वृत्त बटे त्रिभुज या वृत्त बटे वर्ग। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वृत्त बटे वृत्त। जो गोले का अनुक्षेप, उत्क्षेप व अनुक्षेप होता है वो होता है वृत्त बटे वृत्त। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस ठोस में त्रिभुजाकार फलक होते हैं? ऑप्शन का घन, ऑप्शन का शंकु, ऑप्शन का पिरामिड, ऑप्शन का प्रिज्म। जो ठोस में त्रिभुजाकार फलक होते हैं वो होते हैं पिरामिड में। तो राइट आंसर हो जाएगा 89 का ऑप्शन नंबर का पिरामिड। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक वर्गाकार प्रिज्म में कितने आयताकार फलक होते हैं? ऑप्शन नंबर का कह रहा है तीन, ऑप्शन का दो, ऑप्शन का चार, ऑप्शन का पाँच। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का चार। जो वर्गाकार प्रिज्म होता है उसमें आयताकार फलकों की संख्या होती है चार। नेक्स्ट कह रहा है एक वर्गाकार प्रिज्म की भुजा बराबर ए तथा ऊंचाई बराबर बी है तो उसके किसी एक आयताकार फलक का परिमाप क्या होगा? जो आयताकार, जो आयत का परिमाप होता है वो होता है टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई, और लंबाई यहाँ पे दे रखी है ए और चौड़ाई दे रखी है बी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा two into A plus B. Option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है षटभुजाकार संपास में कुल कितने आयताकार फलक होते हैं? ऑप्शन का आठ, ऑप्शन का पाँच, ऑप्शन का छः, ऑप्शन का चार। जो षटभुजाकार संपास होता है उसमें आयताकार फलकों की संख्या होती है छः। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी ठोस का आधार वृत्ताकार होता है, सूची स्तंभ का, घन का, शंकु का या संपार्श्व का। जो आधार वृत्ताकार होता है वो होता है शंकु का। राइट आंसर हो जाएगा सी। जो हमारा शंकु बनता है वो इस प्रकार से बनता है और इसका आधार जो है ये है, इसका जो आधार होगा वो कैसा होगा? वृत्ताकार होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस ठोस में वर्गाकार फलक होते हैं? ऑप्शन का संपार्श्व, ऑप्शन का सूची स्तंभ, ऑप्शन का घन, ऑप्शन का शंकु। जो वर्गाकार फलक होते हैं वो होते हैं घन में। घन में वर्गाकार फलक होंगे, संपार्श्व में आयताकार फलक होंगे, सूची स्तंभ में त्रिभुजाकार फलक होंगे और शंकु में जो आधार होगा वो वृत्ताकार बनेगा और सामने का भाग त्रिभुजाकार बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह कौन सा तल है जिस पर अनुक्षेप बनाया जाता है? ऑप्शन का धरातल, ऑप्शन का ऊर्ध्वाधर, ऑप्शन का क्षैतिज, ऑप्शन का चित्तल। जो अनुक्षेप बनाया जाता है वो बनाया जाता है ऊर्ध्वाधर समतल पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी वर्गाकार प्रिज्म पर अनुक्षेप क्या होगा जबकि प्रिज्म आधार पर खड़ा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी आयत। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी भी सममित दृश्य में एक साथ कितनी मात्राएं मिलती हैं? तो जो सममित चित्र होता है उसमें सिर्फ तीन ही मात्राएं मिलती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सममित विक्षेप चित्रण में किस कोण का प्रयोग करते हैं? जो सममित विक्षेप होता है उसमें कोण का प्रयोग किया जाता है तीस अंश का। ये हमारे राजीव पब्लिकेशन बुक के सभी क्वेश्चन सॉल्व हो गए हैं। हमने आप, हमने यहाँ पे आपको विद्या पब्लिकेशन और साथ में राजीव पब्लिकेशन दोनों बुक के जितने भी objective questions थे सभी सॉल्व करा दिए गए हैं। ये जो राजीव पब्लिकेशन बुक के जो objective questions है यही सेम आपको चमन पब्लिकेशन बुक में मिलेंगे, जो क्वेश्चन बिल्कुल सेम होते हैं। तो आपने चमन, राजीव और विद्या तीनों बुकों का यहाँ पे आपने objective questions सॉल्व कर लिया है। यदि किसी क्वेश्चन से रिलेटेड कमेंट समस्या हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। और यदि आपको इन दोनों बुकों की पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम में सर्च करें Anurag Yt edit, Anurag Yt edit, ये आप टेलीग्राम में सर्च करके चैनल ज्वाइन कर लें, वहाँ पे ये दोनों पीडीएफ आपको मिल जाएंगी, आप वहाँ से पढ़ सकते हैं। धन्यवाद।